किलास नाइंते के सभी विध्यारती ध्यान दे जो आपका त्रेमार्शिक हिंदी का जो पेपर आने वाला है उसका फुल सोलिसन जी हां आज के इस वीडियो में कक्छा नवी के हिंदी का एक से लगा कर कोस्चन नम्मर तेविस तक का फुल सोलिसन आज के इस वीडियो में आप इसे जरूर दियात करके जाईएगा वरना आपको पस्ताना पड़ेगा देखिए किस जानवर को कभी किरोध नहीं आता है तो इसा जानवर बताना है वो है गधा चलिए च्छायावाद के जनक माने जाते तो च्छायावाद के जो जनक है वो है जे संकर पिरसाद नान पति रागव राजा राम पतित पावन सीता राम यानि कि इसमें कोन सा अलंकार है तो इसमें अलंकार है आपका अनूपरास और वहां रात भर सोता रहा मैं निपात है तो निपात क्या है यहाँ पर निपात भर ठीक है जो किसी वाक्य में जोर प्रदान करे सब्द पर प्रेशर डाले वो क्या गया लाता है निपात तो यहाँ पर निपात भर आम आदमी रोजाना प्रियोग करता है तो किसका प्रियोग करता है वो तूट पेस्त का रोजदंत मंजन करता है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं कोश्चन नमर जो आपका जो दो है अब उसमें रिक्तिस्तान दिये गए है छे देखिए कोयल आधी डिडिडेश में कुग पढ़ती है तो आधी रात में माटी वाली हर घर में डिडिडेश पहुचाती थी तो क्या पहुचाती थी लाल मिट्टी चलिए कमाई में डिक्तिस्तान प्रत्य जुड़ा है तो कमाई में प्रत्य ये आई अलंकार कितने प्रकार के होते हैं तो अलंकार मुख्यता दो प्रकार के होते हैं गुरु देव सांती निकेतन से कहां चले गए तो सांती निकेतन से स्री निकेतन चले गए वीर्रस के इस्ताइभाव के यह दिए बात करें तो वीर्रस के इस्ताइभाव है उत्साहा ठीके सही जोड़ी का मिलान आपको यहाँ पर अब करना है कुस्य नमर तीन में छे सही जोड़ी आपको यहाँ पर दी गई है पेला है प्रेमचंद ठीके तो जो प्रेमचंद है इनका जाएगा दो बेलो की कठा किसी का समसान तो किसी का समसान नहीं उजड़ना चाहिए तो ये दोसरा गया दुपहेर दुपहेर का जाएगा आपका समासिक पद है चरन सरोज देखिए चरन सरोज में रूपक अलंकार है रस्खान के हम सही नाम की बात करें तो उनका नाम है सेयद इब्राइम ठीक है ये एक मुसलमान थे जब भी इन्होंने भगवान स्री क्रिशने की भक्ति की ठकुराइन पुरुखों की पुरानी चीजे ठीक है ये है आपका चार है उसमें देखिए सत्य और असत्य आपके सामने दिये गए है छे रस्कान ब्रज में जन्म लेना नहीं चाते हैं तो जो रस्कान है वो ब्रज में जन्म लेना चाते हैं और ये बोल रहा है नहीं चाते हैं तो भाईया हम भी तुम्हारे बात को गलत कर देते है प्रेम चंद यथार्त वादी रशनाकार थे तो ये एकदम सत्य है स्रंगार रस का जो इस्ताई भावे वो निर्वेध है ये गलत है योग उसका तो रती है भूपती में ती उपसर गए नहीं ठीक है भूपसर गए तो ये बात भी क्या हो गए आपकी आज सत्य हो गई पान ग्रूप कौन है तो यहां संसाल मकमली टमाटरों का रंग केसा हो गया लाल हो गया भयानक रस का इस्ताई भाव भे महादेवी वर्मा के परिवार में हिंदी को कोन लाया महादेवी वर्मा की माताजी तो उनकी माता ये पहिर आप लिख सकते हैं पूरा माय देवी की रृमा की माता जी बल सब्ध में प्रत्य लगने पर कोन सा सब्ध बनेगा मतलब बल सब्द में वान है यहाँ पर देखी यह मिस्प्रिंट हो गए है थुड़ा से लिखने में हमारे यहादवारा बल सब्द में वान प्रत्य लगने पर क्या बन जाएगा बलवान मन योग का संदी विष्चेत करेंगे तो मना धन योग ठीक है चलिए इसके बाद जो कोश्चन नमर छे है उससे आपके दो दो अंक्य के कोश्चन अंसर शिरू हो गए है यहां से देखिएगा मनुष्य इस्वर को कहा ढूंडता है तो मनुष्य इस्वर को कहा कहा ढूंडता है यह इसका उत्तरा आपकी गुण जीम देख लीजेगा देखिए ब्रज भूमी के प्रती रस्खान का प्रेम कितने लूपों में विव्यक्त किया गया है किस सासन की तुलना तम के प्रभाव से की गई है और क्यों दो महाकावियों के नाम उर्म की रशनकारों के नाम बताने हैं कुश्चन नमर आठ में देखिए यहाँ पर भावारत आपको लिखना है ठीक है चलिए इसके बाद में कुश्चन नमर यदि नाईन की बात करें तो महाकाविय किसे केते हैं हिंदी के दो महाकाविय कारों के नाम आपको बताने हैं वीर रस की परिवासा आपको देनी है औ और उत्प्रेक्षा लंकारों की परिवासा उधारन सहीद दोहा चंद के लक्षन को उधारन सहीद समझाना है जीवनी की परिवासा बतानी है संसे इस्मरन की परिवासा बतानी है कुश्चन नमर यदि बारा की बात करें तो उसमें दिया गया एकांके किसे केते हैं दो एक महादेवी और रुवा अथ्वा देखिए यहां पर धियान से दीजेगा महादेवी य्या-सुमित्रा-णिंद्न पंत दोनों से किसी एक की दो रचनाओं को आपको लिखना है एक की दो रचना को निमनलीकित मोहावरे आपको दीए इद का चांद होना यहां प्रभुसला पस्तोना चार निपाथ सब्स्द लिखने हैं ठीक है लेक्यका की जो दादी है उनके घर में माहुल के माहुल पर सब्स चीतर का विए लेकर को अंग्रेजि में कविता लिखने क्यों रहा होगा मतलब लेकर कोँ हम लिखने का जो शोब था क्यों रहाओगा ये बताना है पाठि नम्मकतक और गें मुकतक में अंत्र तो यहा पर आमको अनुचेड बताने ठीके एक अनुचेड आपको करना है इन में से कोही भी और इसी के अत्रवा में आपको दिये गए समवाद लिखना है या तो तौकिसी तिहोहार के उपर से सवंवाद लिखिए कोई राश्टी पर वहे उसके उपर से सहंवाद लिखना या फिर कोरोना वाईर्स के उपर से सहंवाद लिखना है ठीक है वह यार तीन हो गया है चलिए इसके बाद में है рок Vai और 19 कोश्चन नम्मर 20 की अधी बात करें तो उसमें रस्खान या फिर सर्वेसर दयाल सक्षेना इनके उपर से आपको दो रशनाएं देनी है भाव पक्षे कला पक्षे समझाना है सायति में इस्थान आपको इनके समझाने है और इसी के अथवा में सोरी इस कोश्चन नम्मर 21 में आपको संदर प्रिसिंग व्याख्या देनी है इसके इन सोट आप ले लीजेगा ठीक है यहां पर देखे इसी क्या थवा का प्रस्ण है यह इसके बाद में कुश्चन नम्मर 22 के दिहम बात करें तो कुश्चन नम्मर 22 है उसमें एपली के सन आपको दी गई है दीए पहले जो पत्र दिए गया है पृतम सेरेनी में उत्रिन होने पर अपने मीत्र को बढाई पत्र और अपने विद्याले के प्रधान अध्यापक प्रचारि मोदे हैं उनको प्रात्ना पत्र दे लिखना है किसके लिए सुलक मुक्ति के लिए ठीक है और अंतिम जो कुश्चन नमर 23 वी से उसमें चार नमबर का आपको एक निबंद पूछा गया है चोटा लिखना है किन्तु सारंग गर्भीत लिखना याने कि एक उलमिला के बाते बहुती संचेप में लिखना पर सटिक आपको लिखना है ठीक है तो ये था आपका कक्छा नो हिंदी का जो पेपर है वहाँ जो पेपर है आपका 11 अक्तुमबर के दिन आपका पेपर होने वाला है उसको पहले से ही मैंने आपको कोपी में सोलिशन के साथ बता दिया गया है ठीक है इसके अलावा यदि कोई पेपर देखे एक बात आप अच्छे से जानिए कि हमारे प प्रियास पूरा रहेगा आपके लिए रियल पेपर उपलब्द करा जाए यदि इस चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखेगा कोई दूसरा पेपर हमारे पास मिलता है तो मैं तुरंत उसका वीडियो बना कर आपके लिए अप्लोड कर दूँगा और वे से आप ध्यान द ठीक है तो आप अच्छे से कंप्लीट करेगा फिर भी यदि कोई दूसरा पेपर मेरे पास उकलब्द होता है तो मैं तुरंत उसका वीडियो बना कर आपको डाल दूगा तो इसलिए आप सब्सक्राइब करके जरूर रखेगा